वन्टू फोर, वन्टू फोर स्वागत है आप सभी का चलो आज मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ ये कहानी नाही आपने किसी नॉवल में पढ़ी होगी और नाही किसी फिल्म में देखी होगी क्यूंकि ये कहानी एक परिवार की है जिसकी नीव दो लोगों ने एक होकर रखी थी धीरे धीरे समय बिता और ये दो से तीन तीन से चार, पांच, छे और साथ हुए समय के साथ इस बगिया के फूल फलने फूलने लगे पड़की को पसंद था आईने में नहादना और मजली को जूला जूलना छुटकी टापा करती थी रस्सा बड़े जनाब खूब चलाया करते थे अपना बल्ला और छोटे जनाब भागा करते थे तित्रियों के पीछे यह स्ता खेवता परिवार बढ़ने लगा और उससे भी जादा बढ़ने लगी उनकी खुशियां घर में आए दिन जौनक सी लगने लगी क्या खूब होती थी दिवाली मस्ती से डूबी होती थी होली और रुमांचक होती थी वो पतंग बाजी पर अचानक घोर घटा चा गई सुक पर दुख की घटा पापा नहीं रहे ये किसी सत्मे से कम नहीं था इस परिवार के लिए लेकिन इस घड़ी में मम्मी ने हिम्मद मद आई और फिर मौसम आया शादियों का उसके बाद सब चल दिये अपने रास्ते घर में फिर से किलकारियां गुणी नन्ने मुन्ने फरिश्टे खुशियां साथ लाए कुछ समय बाद मम्मी चली गई पर उनकी दी गई सीख साथ रह गई सभी भाई बेहनों ने अपनी जिंदगी में दिल और जान से मैनत की और खुद को कामियाब बनाया और अब ये परिवार 25 लोगों का है चाहे बच्चा हो या बुढ़ा सभी लोग एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं सभी लोगों कारते हैं